आदाब, thestraightline में आप सबका स्वागत है। आज हम डोडा में हैं और डोडा में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चेयरमैन से मिलने आए हैं, धनंतर सिंह जी से, और हम बात करेंगे ख़ास तौर पर चिनाब खित्ते में जिस तरीके की डेवलपमेंट हुई, जिस तरीके का बदलाव आया, केंद्र सरकार ने जो delimitation कमेटी भेजी थी, उन्होंने जो रिपोर्ट सबमिट की है, उस रिपोर्ट सबमिट करने के बाद जो है इस खित्ते में किस तरीके से जो है कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ का गठन आगे होगा, वो तो चलो delimitation कमीशन की रिपोर्ट जब आएगी, लेकिन सुनने में आया है कि डोडा में भी जो है एक सीट का जो है प्रोविज़न रखा गया है और ख़ासतौर पर किश्तवाड़ में भी रखा गया है। अब हम बात कर रहे हैं धनंतर सिंह जी से। हम पहला सवाल सर आपसे ये है कि जिस तरीके से डोडा को रिप्रेजेंटेशन पहली बार मिल रही है, पहली बार जो है डोडा को एक डेवलपमेंट के नज़र से देखा जा रहा है, आपको कैसा लग रहा है?
मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो आप लोगों का जो चैनल है, आप यहाँ पे आए और आपने यहाँ पे हमारे व्यूज़ और लोगों के व्यूज़ जानने की कोशिश की और इसको आप कहीं ना कहीं पब्लिश करेंगे, उसके लिए सबसे पहले आपका धन्यवाद, आपका स्वागत कि आप यहाँ पे आए। और उसके साथ साथ जो सरकार की तरफ से हाल ही में delimitation कमीशन बना हुआ था और एक जो हम लोग जिसके लिए आज़ादी के सत्तर साल में तड़फते थे कि यहाँ पर जिस तरीके से हमारा एरिया क्षेत्रफल के हिसाब से बहुत एक लंबा चौड़ा एरिया है, रिमोट एरिया है, पहाड़ है और उसमें हर आदमी तक पहुंचा जाए ये बड़ा नामुमकिन था, बहुत मुश्किल होता था एक एमएलए के लिए कि इतने बड़े एरिया को वो वहाँ पे रिप्रेजेंट करता। ठीक है, वोट हो जाते थे, इलेक्शन हो जाते थे, एमएलए बनते थे, लेकिन लोगों की बात उस तरीके से उसको जो है एड्रेस नहीं किया जाता था। तो हमने सरकार की तरफ से जो ये इनिशिएटिव लिया गया, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने जिस तरीके से यहाँ पर कोशिश उनकी रंग लाई, उनके इनिशिएटिव पर ये हुआ, तो यहाँ पर जो सुनने में जैसे आप कह रहे हैं ये है कि भाई हमारा जो डिस्ट्रिक्ट डोडा है इसको भी एक सीट जो है मिलने जा रही है और पूरे हमारे जम्मू प्रोविंस और कश्मीर मिलाकर सात सीटें बढ़ रही हैं। तो हम welcome करते हैं सरकार का कि जिन्होंने इस चीज़ को कंसिडर किया है और रिमोट एरियाज़ जितने भी थे, हमारे ही नहीं, हमारे साथ में किश्तवाड़ है, वहाँ पर भी तरीके की दिक्कत थी, तो वहाँ पर भी सुना है कि एक सीट और बढ़ रही है। तो ये एक बड़ा वेलकमिंग स्टेप है और सब लोगों को की तरफ से एज चेयरमैन मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा एलजी एडमिनिस्ट्रेशन को, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, कि जिन्होंने एक सफा साफ शफाफ और उस तरीके की यहाँ पर जो है कमीशन भेजा था और उन्होंने, हम सब लोग उनको मिलने के लिए किश्तवाड़ में गए थे, सब डेपुटेशंस उनको मिले थे और सब लोगों की ये डिमांड थी कि यहाँ पर सीट बढ़नी चाहिए। सब लोगों का, चाहे कोई भी पार्टी हो, सबका ये डिमांड था, क्योंकि हमारी आपस में पार्टियाँ अलग हैं, सोच अलग है, लेकिन किसी न किसी मुद्दे पर जो है बात होती है। तो वहाँ पर ही हमने जो लोगों से बात की तो सबका ये था कि यहाँ पर सीटें बढ़नी चाहिए। तो हमारी उन जज्बात की कदर की गई, हमारी बात को समझा गया, तो हम उसके लिए एक बार फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का शुक्रिया अदा करते हैं, धन्यवाद कहते हैं उनको कि उन्होंने ये प्रोसेस जो है लगभग हो गया है और हाल ही में जो रिपोर्ट आई है उसमें जो उन्होंने कहा है कि यहाँ पर सीटें बढ़ेंगी, तो आने वाले समय में मुझे लगता है कि इससे हमारा ज़िला जो है ये और तरक्की करेगा और यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव्स बढ़ेंगे और वो अपनी बात को ठीक तरीके से असेंबली में रखेंगे। तो ये सब के लिए, सब इसके मुबारकबाद के पात्र हैं, चाहे वो मीडिया है, चाहे वो लोग हैं, चाहे वो लीडर हैं, चाहे जो भी ब्यूरोक्रेट हैं, सबको इसका जो है फ़ायदा होगा।
कुछ पार्टियां ये भी कह रही हैं, ख़ास तौर पे उसमें जो कश्मीर बेस्ड पार्टीज़ हैं, वो ये कह रही हैं कि एक तो नाइंसाफ़ी हुई है, दूसरा जो delimitation कमीशन पहले गठन हुए हैं जितने भी, वो पॉपुलेशन बेस्ड जो है उन्होंने गठन किए हुए हैं अलग अलग एरियाज़ के, और 2011 के जो सेंसस है उसके हिसाब से जो है ये इंसाफ नहीं हुआ है। और इसी delimitation कमीशन का एक कानून है कि आप इस कमीशन के अगेंस्ट कोर्ट में भी नहीं जा सकते हैं। तो क्या आपको लगता है कि अगर पॉपुलेशन को क्राइटेरिया नहीं रखा गया है, रिमोट एरिया या एरिया को क्राइटेरिया इस बारी जो है delimitation कमीशन ने रखा है, तो ये जस्टिफाइड है, या जो ये रिपोर्ट आई है इसको दोबारा रिव्यू करना चाहिए और कश्मीर बेस्ड पार्टी जो कह रही है वो कहीं ना कहीं सही है?
मुझे लगता है कि जो पार्टियां इस चीज़ की अपोजिशन कर रहे हैं तो उन्होंने सत्तर साल में लोगों को ब्लैकमेल किया है, लोगों को एक्सप्लॉइट किया है और पावर जो है उनके हाथ में हुआ करती थी। तो अब उनको लग रहा है कि जिस तरीके से दफ़ा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए ख़त्म करने के बाद आम आदमी को पावर दी गई है, यहाँ पर थ्री टियर सिस्टम जो है वो लागू हुआ है, यहाँ पर आज पावर जो है वो पंचेस के पास है, सरपंचेस के पास है, उसके बाद बीडीसीज़ हैं, डीडीसीज़ हैं। तो उन लोगों को लगता है कि कहीं ना कहीं वो अपनी ज़मीन जो है वो खो चुके हैं। तो अब उनको लगता है कि हम कोई ना कोई ऐसा, या तो वो क्रिमिनल बात करेंगे या कोई ऐसी बात करेंगे कि जिससे वो सोचते हैं कि हमारी ग्राउंड दोबारा रिवाइव हो।
अदरवाइज़ अब लोग जो है बड़े पढ़े लिखे हैं, लोग समझते हैं कि जो क्राइटेरिया बना है वो सबके लिए बना है। और इसमें अगर एरिया जहाँ पर इस चीज़ की ज़रूरत थी, आप देखिए कि ये चीज़ें लद्दाख में किसी हद तक हैं, बाकी जगहों पे भी हिंदुस्तान में हैं, लेकिन यहाँ पर बदकिस्मती से इन चीज़ों को कंसिडर नहीं किया जाता था। तो ये अगर पहली बार कंसिडर किया है तो ये बड़ा वेलकमिंग स्टेप है। मैं आपके माध्यम से उनसे भी ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो देश हित में, समाज हित में, लोगों के हित में, जिनके कारण जो है ये पावरें होती हैं, जिनके कारण लोगों के वोट से लोग बनते हैं, तो वो भी खुदारा इस चीज़ को समझें और लोगों की कैसे खिदमत हो, इलाकों को कैसे रिप्रेजेंट किया जाए, इलाकों की कैसे डेवलपमेंट हो, तो इसके लिए वो पॉजिटिव तरीके से सोचें तो उनको खुद ब खुद लगेगा कि जो भी डिसीजन हुआ है वो बड़ा वेलकमिंग है, वो बड़ा अच्छा है और उसको वेलकम करना चाहिए।
जिस तरीके से जतिंदर सिंह जी ने जैसे ही जो है delimitation कमीशन की रिपोर्ट जो है टेबल की गई माननीय एमपीज़ के सामने, उस वक्त जतिंदर सिंह जी ने एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि इसमें फारूक मतलब जो एनसी पार्टी है जिनके कि तीन एमपीज़ हैं वहाँ कश्मीर से, उन्होंने जो है इस पर मोहर लगा दी है, उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया है कि जो कमीशन की रिपोर्ट है बिल्कुल सही है। लेकिन बाद में जो है उन्हीं पार्टीज़ ने कहा कि हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं और इसमें जो जो गुपकार जो गुपकार डिक्लेरेशन है, जो बाज़ाब्ता उन्होंने इस पर एक प्रेस वार्ता की, उसमें ये कहा गया कि भाई हमें ये एक्सेप्टेबल नहीं है, हम इसके लिए लड़ेंगे। तो आपको लगता नहीं कहीं ना कहीं ड्यूल करेक्टर है इन पार्टीज़ का, अंदर कुछ कहते हैं बाहर कुछ कहते हैं? इससे पहले भी जब एनसी हुकूमत कर रही थी या पीडीपी हुकूमत कर रही थी, उस दौर में भी वो केंद्र में कुछ कहते थे और यहाँ राज्य में आके कुछ और कहा जाता।
आप आ, मीडिया मीडिया से जुड़े हुए हैं, आप प्रेस के बंधु हैं। अगर आपने फारूक साहब का आ, देखा होगा कि वो जब दिल्ली से आते हैं तो दिल्ली से आते वो लखनपुर में एक स्टेटमेंट देते हैं, उसके बाद वो जब जम्मू नगरोटा पहुंचते हैं तो दूसरा स्टेटमेंट होता है, जब वो बटोत के आसपास पहुंचते हैं तो उसमें और चेंज आ जाती है, और जब वो कश्मीर की तरफ जाते हैं तो वो बिल्कुल अपने ही स्टेटमेंट का जो है वो बिल्कुल उलट बात करते हैं। तो उनकी सियासत ही इसी से शुरू हुई है, तो उनको आती ही ऐसी सियासत है, वो उनकी फितरत है कि वो इस ऐसी बातें करेंगे। तो आज ये कोई नई बात नहीं है, लोगों ने सत्तर साल इन लोगों को देखा है कि इन्होंने जिस तरीके से इस रियासत को आ, लूटा है, जिस तरीके से उन्होंने अपने चंद एक परिवार के लोगों को, रिश्तेदारों को बढ़ावा दिया है, तो आज भी आप देखिए कि कश्मीर के आप रिमोट में जाइए कि लोगों की क्या हालत है, किस तरीके से लोग जो हैं अभी भी जो है मुश्किल में हैं, तो वो इन लोगों के कारण है। आज हम समझते हैं कि बड़ी खुशकिस्मती है कि आज नरेंद्र मोदी जी की सरकार में आज उस रिमोट और आखिरी आदमी तक पहुंचने की बात की गई है। चाहे उसमें आप देखिए कि सरकार की तरफ से जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, चाहे वो आप देखिए कि आपका गोल्डन कार्ड है, चाहे आप देखिए ई श्रम कार्ड है, तो आज वो जो है श्रीनगर या गांधीनगर में बैठकर भी वही रूल है और आप रिमोट आप जाइए, आप आखिरी वहाँ पर जाइए, वहाँ पर भी यही रूल है। और लोगों ने इसका आज फ़ायदा उठाया। आप देख रहे हैं कि कोविड के इस महामारी में किस तरीके से हर आखिरी आदमी, हर आखिरी गांव तक जा जा के जो है वैक्सीनेशन की गई, टेस्टिंग की गई और उनको कोई हमारा आदमी भूखा ना सोए उसके लिए पिछले दो साल से आप देख रहे हैं कि फ्री राशन जो है, रूटीन राशन के अलावा जो है हर आदमी को दिया जा रहा है। अदरवाइज़ उस टाइम में इनका आप देखिए कि अगर ये करते थे, ये देखते थे कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट में इनके लोग हैं, कहाँ पर वो होना है, तो वो पिक एंड चूज़ वाली पॉलिसी होती थी। लेकिन आज कोई एक एक इंसिडेंट बता दे कि ये वाली स्कीम जो है वो हिंदू के नाम पर है और मुसलमान को नहीं है, ये सिख के नाम पर है, ईसाई के नाम पर नहीं है, ये जम्मू वाले के लिए है और डोडा वाले के नहीं है। कोई एक इंसिडेंट बता दें कि सरकार की ये वाली पॉलिसी जो है ये इसमें कोई भेदभाव है। हालांकि आज की सरकार ने महिलाओं को और आगे रखा है। हमने जो उजाला स्कीम, उज्ज्वला स्कीम में जो है महिलाओं के नाम पर जो है गैस कनेक्शन जिनको नहीं थे उनको दिए गए, उन लोगों को दिया गया जिनके नाम पर कनेक्शन नहीं था। तो हर महाज पे जो है बड़ा ट्रांस ट्रांसपेरेंसी से काम हुआ है और हर आदमी को जो है उसका ख्याल रखा गया है। और आज की लोग टाइम में आप देख रहे हैं कि हर आदमी जो है वो कह रहा है कि नहीं, हमें बहुत लाभ हुआ है, हमें कहीं अब किसी के चक्कर नहीं काटने पड़ता। अदरवाइज़ एक टाइम था कि ओल्ड एज पेंशन या डिसेबल पेंशन जो है वो पाँच पाँच छः छः महीने नहीं आती थी, उसमें कोई रेगुलरिटी नहीं थी, इरेगुलरिटीज़ थी। वो छः छः महीने के बाद पेंशन आती थी और वो पेंशन जो है वो आदमी होते ही नहीं थे, वो लोग मर गए होते थे और वो वापस फिर जो है उसमें बंगलिंग होती थी। आज तो सब ऑनलाइन आप देखिए कि हर महीने की फर्स्ट तारीख को जो है उन लोगों के अकाउंट में जो है डीबीटी होता है, डायरेक्ट बेनिफिट उनको मिलता है, सब्सिडीज़ जो है उस हिसाब से मिलती है और जो भी चीज़ें हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट वे में हो रही हैं। तो इन जो सियासतदान हैं ये अब तिल मिला गए, इनको लगता है कि वो दौर कहाँ से आए दोबारा, लेकिन वो दौर अब आने वाला नहीं है। अब लोग जो है बड़े अवेयर हो चुके हैं और आने वाले समय में मुझे लगता है कि जिस तरीके से चल रहा है और इसमें ट्रांसपेरेंसी आएगी और हर आदमी जो है इसका फ़ायदा उठाएगा। तो इसलिए उन लोगों को जो है अब सोचना चाहिए कि अब वो वाली सियासत जो है उसको बदल करके एक बड़े साफ शफाफ और लोगों की खिदमत से उस सोच को लेकर अगर सियासत की जाएगी तो लोग जो है उनको ज़रूर सपोर्ट करेंगे।
धनंतर जी, पीछे आपने देखा होगा कि बिजली का एक जो है स्ट्राइक, बिजली के एम्प्लॉय स्ट्राइक कर रहे थे और स्ट्राइक करने के बाद कहीं ना कहीं सरकार की एक पोल खुल गई कि अगर आप कोई भी चीज़ इम्प्लीमेंट, जैसे अभी प्राइवेटाइजेशन तो बिजली में होनी है, आप रोक नहीं सकते हैं उस चीज़ को, आज नहीं कल नहीं परसों प्राइवेटाइजेशन होनी है। लेकिन जो पावर का सिनेरियो ख़ास तौर पे एंटायर चिनाब रीजन में है, वो डोडा हो, रामबन हो या किश्तवाड़ हो, ठीक है। दुखद बात यह है जो हम भी देखते हैं कि बगलियार भी इसी चिनाब में है, आपका डुलहस्ती भी इसी चिनाब में, किरथाई वन, किरथाई टू, पकलडूल, उसके बाद रटले, ये सारे प्रोजेक्ट जो हैं बीस हज़ार मेगावाट का पोटेंशियल है इस चिनाब के अंदर। क्यों ऐसा है कि आज भी इन गाँवों में जो लाइट नहीं है? आपका जो बाज़ाब्ता भलेसा है, जहाँ से आज़ाद साहब का के पैदाइश है, वहाँ पे ग्रिड पड़ा हुआ है, करोड़ों पैसा खर्च किया गया है, वो ग्रिड वहीं का वहीं डिफंक्ट है। बत्तीस के वी लाइन जो है जम्मू से आ रही है, वहाँ गालदनी ग्रिड स्टेशन से यहाँ मूव करती है। बत्तीस के वी फीडर है आपके भद्रवाह और डोडा को, जिसकी वजह से यहाँ लोड शेडिंग हो रही है। जो ये मैं पिछले कार्यकाल की बात कर रहा हूँ, क्या आने वाले वक्त में जब डोडा के लोग ये भी देखेंगे कि उनकी सर्दियों में भी जो है उनको चौबीस घंटे बिजली मिलेगी?
हाँ, आपने देखा होगा कि जब ये हमारी सरकार, मोदी जी की सरकार या बीजेपी की सरकार नहीं थी, तो उससे पहले ये जितने भी कंट्रैक्ट होते थे उसमें देखा जाता था कि भाई जो पार्टी है वो कौन है और वो उनको कैसे प्लीज़ करती है। तो जैसे आपने ये बात की, तो यहाँ का आपका धर्मशाला का जो प्रोजेक्ट है, हम सुनते हैं कि उस वक़्त जब वो कंपनी यहाँ पे आई तो हमारे उस वक़्त के चीफ मिनिस्टर जो है उमर अब्दुल्ला साहब, तो उन्होंने कहा कि आपको इतने परसेंट जो है हमें जमा करवाना है, तो उसके बाद आप काम शुरू कर सकते हैं। जब वो आए यहाँ पर, उन्होंने देखा और उन्होंने कैलकुलेट किया कि ये तो पॉसिबल है नहीं, तो उसके बाद वो यहाँ पर छोड़ के चले गए और आज तक अभी वो काम शुरू नहीं हुआ है। तो आज की डेट में जो है ट्रेंड बदल गया है। आज की डेट में जो भी कंपनी आती है उसको वेलकम किया जाता है और जितने भी प्रोजेक्ट जो ये छूटे थे उनमें अब कुछ लिटिगेशंस में चल रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं कुछ और मैं बोल रहा हूँ बिजली का बहरान। देखिए, बिजली हम दे रहे हैं, आठ सौ का पचास तो आप दे रहे हो, दो सौ पचास वहाँ दे रहे हो, आप तो यहाँ से बेच रहे हो ना, लाइट आगे दे रहे हो, बेशक हम कॉन्ट्रैक्ट पे उनको दे रहे हैं, लेकिन क्या डोडा के इलाके में, किश्तवाड़ के, क्योंकि आप तो डोडा के प्रतिनिधि हैं, तो डोडा के इलाके में कभी बिजली चौबीस घंटे लोग देखेंगे? जैसे भद्रवाह में आप देखें तो लोड शेडिंग है, डोडा में लोड शेडिंग, वो हमें पता है, पर बत्ती के वी की प्रॉब्लम है, लेकिन आने वाले वक्त में क्या इसकी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन बढ़ेंगी, क्या वो बत्ती के भी रिपेयर होगी, नई कोई लाइन जो है आएगी? क्योंकि इसमें आपके जो सिटिंग एमएलए भी थे, जो आप ही के थे, शक्तिराज परिहार जी, उनने काम किया है इसमें, ये लाइनें उनने बिछाई हैं, तो उनको शायद मेरे से ज़्यादा पता है, लेकिन क्या आने वाले वक्त में डोडा के लोगों को लाइट मिलेगी?
मुझे लगता है कि इसमें जो इरेगुलरिटीज़ हुई हैं, क्योंकि बिजली का जो निज़ाम है वो proper line to line, tower to tower वो ठीक होना चाहिए।
हाँ।
अदरवाइज़ क्या होता है कि अभी भी हमारे इसमें बीच में, क्योंकि ये जो है पहाड़ी एरिया है, यहाँ पर जंगलात हैं और कहीं ना कहीं लाइट की जो तारें हैं वो जो है उनसे टच करती हैं, उससे काफ़ी लाइट हमारा डैमेज हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
काफ़ी जो सिस्टम है हमारा वो बोसीदा है, सड़ा हुआ है, कभी वो जो है उसके पोल के साथ जो है वो टच होती है और उससे काफ़ी लाइट जो है हमारी वो जो है वेस्ट हो जाती है।
हम्म।
तो इसके लिए सरकार को चाहिए कि वो दोबारा उस सिस्टम को प्रॉपर तरीके से उसको, जैसे आपने कहा कि टावर लाइन होनी चाहिए, ऐसी ऐसी लाइनें यहाँ पर लगें और जहाँ पेड़ हैं उनको जो है हटाया जाए और एक प्रॉपर तरीके से इंसुलेशन जो है, इंसुलेटर जो है लगाया जाए, ताकि वो जो रास्ते में यहाँ से जो चीज़ जाती है बीच में ड्रॉप होकर भद्रवा तक जो है उसका आधा रह जाती है, आधा नहीं रहती होगी, सेवेंटी परसेंट जो है वो पहुँचती है लेकिन थर्टी परसेंट वेस्ट हो जाती है। तो ये एक बड़ा भारी लॉस है। और दूसरा ये है कि हमारे लोग अभी भी इस चीज़ को नहीं समझते हैं, कि इसकी इम्पार्टेंस को नहीं समझते हैं। लोगों को अगर फ़र्ज़ करो नहाने के लिए सौ लीटर पानी, दो सौ लीटर पानी दरकार होता है, लोग क्या करते हैं कि वो हज़ार लीटर की टैंकी या दो हज़ार लीटर की टैंकी में शाम को जो है वो कॉयल डाल देते हैं और उससे क्या होता है ना उनके वो काम का पानी होता है, लेकिन एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी कितनी ज़ाया हो जाती है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल हाँ बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल हाँ बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है।
तो इसके लिए लोगों को भी अवेयर करने की ज़रूरत है कि लोग इस चीज़ को समझें और लोगों को ये बताया जाए कि वो अपने जितनी बिजली खर्च करते हैं उसके लिए मीटरिंग होनी चाहिए, मीटर होना चाहिए।
हम्म।
यहाँ पे क्या होता है कि जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं उनको भी उतने चार्जेस लगते हैं और जो गरीब लोग हैं उनको भी उतने लगते हैं, क्योंकि सरकार के पास एक टारगेट आता है कि हमने इतने पैसे खड़े करने हैं।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ बिल्कुल।
तो जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं जिनके पाँच पाँच छत मकान है, जिनके बहुत ज़्यादा बिजली का खर्चा है, उनको भी पाँच सौ रुपये किराया आता है, और जो गरीब है, जो बीपीएल में रहता है, जिसका एक कमरा है, उसको भी वो जो है उसके साथ करते हैं।
हम्म हम्म। पाँच पाँच सौ रुपये किराया।
तो कहीं ना कहीं हमें इन चीज़ों को चेक करने की ज़रूरत है और लोगों को समझाने की ज़रूरत है कि जिसको एक बल्ब है उसका किराया उतना ही होना चाहिए और वो मीटर से होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। एक और हम्म।
और वो वाले लोग जो जो है अननेसेसरी, जिनको फ्लैट रेट बारे में है, जिन जो दस हज़ार की बिजली खर्च करते हैं, वो तो कहते हैं कि हमें जो है वो पाँच सौ का फ्लैट रेट होना चाहिए। लिहाजा ये कहीं ना कहीं चेक करने की ज़रूरत है और ये जो डिपार्टमेंट्स है वो उनका काम है।
बिल्कुल बिल्कुल। ज़रूरत है।
लिहाजा आने वाले समय में लोगों को भी अवेयर किया जाए और डिपार्टमेंट्स को भी, उनको भी चेक रखा जाए। आज जैसे आपने बात की कि यहाँ पर हमारे एम्प्लॉयज़ जो है उन्होंने स्ट्राइक कर दिया और उन्होंने कहा कि भाई हमें जो है अब किसी के अंडर काम करना पड़ेगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो मुझे लगता है कि जब हम कहीं से कोई तनख्वाह ले रहे हैं तो हम उसके यूज़ में कितना काम करते हैं, कोई जवाबदेही तो सेट होनी चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
आज की डेट में क्या होते हैं कि बहुत सारे हमारे, हम जनरली सबकी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे ब्लैक शीप्स हैं जो क्या करते हैं, जो उन लोगों को उसके लिए एनकरेज करते हैं। वो कहते हैं आप हमसे दो सौ रुपया महीना एक्स्ट्रा दे दो, आप दस हज़ार की बिजली, पचास हज़ार की बिजली जैसे मर्जी तैसे वैसे वो यूज़ करो।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म।
तो इनको कहीं ना कहीं चेक करने की ज़रूरत है।
तो धनंतर जी, एक डिसीजन जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस बार ही लिया और यूटी अध्यक्ष जो हमारे अभी हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर, उन्होंने भी ये डिसीजन को जो है आगे इम्प्लीमेंट करवाया।
लिहाजा
वो ये है कि हर हाई सेकेंडरी का इंस्टीट्यूशन का नाम जो है हमारे शहीदों के नाम से जो है उनको सम्मानित करेंगे। और कैसा लग रहा है आपको, क्योंकि ये एक ऐसा इलाका है, एक ज़माने में यहाँ मिलिटेंसी जो थी पीक पे थी, यहाँ पे हमारे बहुत सारे जवानों ने शहादतें दी हैं, तब जाके आज यहाँ पे आपको मिलिटेंसी दिख नहीं रही है। तो आप कैसे इस फैसले को देखते हैं?
ये बहुत ही वेलकमिंग स्टेप है, बहुत एनकरेजिंग है कि आज इस सरकार ने सोचा कि उन लोगों ने जिनके कारण, जिनकी शहादतों के कारण आज हम यहाँ पर सुख भोग रहे हैं, नहीं तो वो भी एक नब्बे का दशक था जब मौत जो है हर आदमी के सर पर मंडराती थी, एक अनसर्टनटी थी, और ऐसे जैसे कुछ लोगों ने आगे निकल कर इस मिलिटेंसी को फाइट किया। अदरवाइज़ आपको याद होगा कि कई बेगुनाह, जिनमें चापनाड़ी कांड, जिनमें कलमाड़ी कांड, जिनमें कुल्हान कांड, तो ऐसे जैसे लोग जिनको किसी के साथ कुछ लेना देना नहीं था, निहत्थे लोग थे, गरीब लोग थे, मजलूम लोग थे, <coughs> उनको जो है टारगेट किया गया और काफ़ी तादाद में लोगों को मारा गया। तो उसका एक ही हल था कि ऐसे जैसे शूरवीर, ऐसे जैसे जो चाहे पुलिस के थे, चाहे पैरामिलिट्री के थे, चाहे आर्मी के थे, ऐसे जैसे लोग आगे निकले जिन्होंने अपनी लाइफ की परवाह न करते हुए उसके साथ मुकाबला किया और बहुत सारे जो ऐसे आतंकी थे उनको नींद की इसमें सुला दिया और तब से यहाँ पर अमन बना हुआ है। तो आज काफ़ी देर के बाद से ही, लेकिन सरकार को ये चीज़ जो है ध्यान में आई और हमने यहाँ पर बहुत सारे स्कूलों का, हायर सेकेंडरीज़ का और कॉलेजेस का नाम जो है उन शहीदों के नाम पर रखा है। और हम चाहेंगे कि आने वाले समय में हमारे जो जनरेशन्स हैं, जो हमारे बच्चे हैं आने वाले, उनको अपना इतिहास पता होना चाहिए और उसमें शहीदों के साथ साथ और भी जो हमारे सोशल एक्टिविस्ट हैं, जो सोशल लोग हैं, जिन्होंने वाकई ही गरीबी के ख़िलाफ़ जंग लड़ी है, जिन्होंने करप्शन के ख़िलाफ़ जंग लड़ी है, जिन्होंने लोगों के हित के लिए सरकार के साथ लड़ाई लड़ी है, वैसे जैसे लोगों को भी हम चाहते हैं कि उसमें इंक्लूड हो, ताकि बच्चों को पता लगे कि हमारे इस यहाँ पर ये जो अमन है, यहाँ पर जो डेवलपमेंट है, यहाँ पर जो आज हम स्कूल देख रहे हैं, कॉलेजेस देख रहे हैं, रोड्स देख रहे हैं, ऐसे ऐसे लोगों को भी आइडेंटिफाई करना चाहिए।
बना होना चाहिए, बिल्कुल। रिश्ते
और वो वहाँ के जो कंसर्निंग वहाँ के उस पंचायत के लोग हैं, उनकी तरफ से एक रेजोल्यूशन वहाँ पे आना चाहिए।
चाहिए।
मैं जहाँ भी जाता हूँ लोगों को कहता हूँ कि ऐसे जैसे लोगों को आइडेंटिफाई कीजिए और यूनानिमसली अगर लोग किसी बात पर आते हैं तो हम ज़रूर उसका भी नाम जो है उनके नाम पर रखेंगे और ये बहुत ही वेलकमिंग स्टेप है।
बिल्कुल। बहुत बार जो है ये टॉपिक आप इससे थक भी गए हैं, मैं लंबा इंटरव्यू हो रहा है। एक सवाल है कि स्टेट लैंड के ऊपर बात जो है गवर्नमेंट ने बड़ी बार छेड़ी और उसमें बहुत सारी ऐसी जगहें हैं, वो फॉरेस्ट लैंड और स्टेट लैंड में मकान लोगों ने बनाए हैं और उस पर जो है गवर्नमेंट ने जो रोशनी एक्ट लाया था उसमें बहुत बड़ी जो साजिश थी उस साजिश को भी जो है पर्दाफाश किया, उस पर अभी इंक्वायरी चल रही है आगे क्या होगा उस चीज़ में। लेकिन देखा गया है कि बहुत सारी ऐसी एसेट्स हैं, जैसे डोडा में भी एक एसेट है आपके पास, ये स्ट्रीट डोडा का स्टेडियम, इस स्टेडियम के आगे पीछे जो लैंड है वो कहीं ना कहीं जो है इलीगली लोगों ने ऑक्यूपाई की है और उसमें एक जो अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है आपके बिल्कुल बगल में, उस कंस्ट्रक्शन में भी क्या किया गया है, उसकी दीवार जो है बनाई जा रही है और अब एक हॉस्टल क्रिएट किया जा रहा है। उसमें कहीं ना कहीं जो है हम अपने संदर्भ में देख रहे हैं, अब ये गवर्नमेंट की क्या मंशा है वो अलग चीज़ है, हम संदर्भ में देख रहे हैं वो उसको जस्टिफाई करना चाह रहे हैं कि भाई ये इतना ही स्टेडियम है, जबकि बच्चों को खेलने के लिए एंटायर डोडा डिस्ट्रिक्ट में कोई दूसरा मैदान नहीं है सिवाय इस स्टेडियम के। तो आपको नहीं लगता है, क्योंकि आपका भी जो ऑफिस है, डीडीसी ऑफिस है, ये भी जो है इसके आगे आपकी जो जगह है वो सारी इलीगल है, आपको नहीं लगता है कि गवर्नमेंट को ख़ास तौर पे इन लैंड्स को आइडेंटिफाई करके इनको कवर अप करना चाहिए? बाज़ाब्ता डिप्टी कमिश्नर डोडा को इस पर एक संज्ञान लेना चाहिए कि जितनी भी ऐसी जगहें हैं जो खाली पड़ी हैं, जिन पे कंस्ट्रक्शंस नहीं है अभी, नाले हों कुछ भी हो, उनको जो है जल्द से जल्द, क्योंकि सरकार बदल गई है, सरकार बदलने के बाद उनको आइडेंटिफाई किया जाए, उनको जो है रीलोकेट करके उनको कवर अप किया जाए, क्योंकि ये गवर्नमेंट के एसेट है। आपको नहीं लगता ये चीज़ें?
मैं आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि हमारे जो डिविजनल कमिश्नर हैं राहुल लंगर जी, वो यहाँ पर दो तीन उन्होंने टूर किए और एक मीटिंग वहाँ पे हुई थी और उन्होंने बड़ी क्लियर इंस्ट्रक्शंस दी थी कि ये जल्द से जल्द इस पर एक्शन होना चाहिए और जो भी वहाँ पर अधिकारी थे उनको बड़ी फटकार लगाई उन्होंने कि ये आज तक क्यों नहीं हुआ। तो मुझे लगता है कि सरकार इस मामले में बड़ी सीरियस है और जो भी लैंड ग्रैबर्स हैं, जिन लोगों ने अननेसेसरी जो है लैंड को ग्रैब किया हुआ है और वो कहीं कनालों में, कहीं एकड़्स में है, मुझे लगता है कि उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
बल्कि कुछ ऐसे लोग हैं जो लैंडलेस हैं, जिनके पास है नहीं कहीं पे, अगर उनको कहीं एक आध मरला, एक डेढ़ मरला कहीं ऐसी जगह पे अगर मिलता है तो उसको इससे एक्सक्लूड करना चाहिए।
हम्म,
जो गरीब लोग हैं जिनके उनके लिए कोई ऐसा कानून बने कि एक दो मरले, तीन मरले, पाँच मरले, और वो भी वहाँ पर जो जो जिस पर जो है कोई ऐसा जैसा ना हो, कोई कहे कि अब स्टेडियम में कोई ऐसी जैसी जगह दी जाए तो वो जेन्युइन नहीं है, पर कहीं पे उनको बसाने के लिए सरकार की कोई ऐसी पॉलिसी होनी चाहिए।
हाँ, उनके लिए कोई कानून बनाना चाहिए, जेन्युइन नहीं है,
पर हाँ, जो गरीब लोग हैं, जो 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 लोग वाकई ही डिज़र्व करते हैं कि उनको भी कहीं अपना घर, देखिए आप प्रधानमंत्री जी की सोच के वो कहते हैं कोई आदमी बिना घर के ना रहे, तो जी
मतलब गरीब लोग की बात आप कर रहे हैं। हाँ, जैसे अभी ई पासबुक्स डेवलप कर रहे हैं कि आपकी ज़मीन की पासबुक होगी आपके पास, उनको एंट्रियां होंगी, आपके जो ऑनलाइन अब ज़मीनें होंगी, आपका रिकॉर्ड ऑनलाइन होगा। क्या आपको लगता है ये एक ऐसा स्टेप है जो बदला देगा पूरे, एक रेवोल्यूशन लाएगा पूरे रेवेन्यू डिपार्टमेंट में?
बिल्कुल, ये आप देख रहे हैं कि आज की डेट में जितने भी ये जो रेवेन्यू के लोग हैं आज बड़े सहमे सहमे हैं और आज लगभग सारा रिकॉर्ड जो है वो डिजिटल इसमें आ गया है। और अब सरकार का एक और स्टेप है कि हाल ही में एक सर्कुलर निकला, एक आर्डर निकला है कि जितने भी लोकल पटवारीज हैं, तहसीलदार्स हैं, गिरदौर्स हैं, उनको जो है अपने उस लोकेशन से हटा दिया जाए ताकि वहाँ पर बाहर का आदमी आके देखे कि एग्जैक्टली उन्होंने जो रिपोर्ट दी है, जो रिकॉर्ड दिया है वो फेयर है कि नहीं, उसको थोड़ा सा चेक करने के लिए एक इनिशिएटिव है।
हम्म, फेयर है कि नहीं?
तो मुझे लगता है यहाँ पर भी वो जल्दी इम्प्लीमेंट हो जाएगा और जितना भी जो है जस्टिस लोगों को दिया जाएगा without any regionalism, without any caste, without any anything.
हम्म, क्या आगे भाजपा को पूरा यकीन है कि चिनाब खित्ते से जो है नौ सीटें हैं, पहले सात थी, दो अगर बढ़ती हैं तो नौ सीटों के ऊपर नौ की नौ सीटें वो ले जाएंगे?
देखिए, भाजपा उस तरीके के काम करेगी जिस तरीके से आज आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सेटअप बना हुआ है। आपने अभी जिक्र किया हमारे पूर्व जो विधायक थे यहाँ पर, तो आज लोग उनके कामों को याद कर रहे हैं और इच्छुक हैं कि उनको दोबारा रिपीट किया जाए।
नहीं, क्यों?
तो
क्योंकि उनकी ही कॉन्स्टिट्यूएंसी को मे बी दो हिस्सों में अब तब्दील किया जाएगा। तो क्या आपको लगता है कि आ, क्योंकि जो एम्पावरमेंट होती है, एम्पावरमेंट डिपेंड करता है कि आपके काउंसलर्स कितने हैं, मतलब कितने आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं। अगर कॉन्स्टिट्यूएंसीज डिमार्केट ज़्यादा हो रही हैं तो इट मीन्स डेवलपमेंट ज़्यादा हो गया, आपका जो है अपना जो सीडीएफ है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर तीन आ गए तो सीडीएफ और बढ़ेगा। तो आपको लगता है कि ये जो स्टेप है ख़ास तौर पे कॉन्स्टिट्यूएंसीज आएंगी तीन, तीन आपके विधायक निकलेंगे यहाँ से, या ये फाइट जो नौ की फाइट मैं कह रहा हूँ, चिनाब रीजन की जो नौ सीटें हैं, आने वाले वक्त में ये डिसाइड करेंगी कि हुकूमत किसकी होगी। जो आपका फिफ्टी का आंकड़ा है, ये नौ सीटें बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
मुझे लगता है कि जिस तरीके से सरकार ने सबके लिए काम किया है और आज की डेट में लोगों को लगता है, लोग बड़े इंटेलिजेंट हैं, वो समझते हैं कि जिस तरीके से सेंटर में सरकार मोदी जी की है और आने वाले काफ़ी समय के लिए ये सरकार जो है उन्हीं की होने जा रही है, तो उसमें लोग समझते हैं कि वैसी जैसी सरकार यहाँ पर हो, वैसे जैसे रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे हों जो डायरेक्ट अपनी बात वहाँ पे जाकर करें और उसको जल्दी जो है फॉलोअप मिलता है, तो उस तरीके से यहाँ पर लोग भी काम कर रहे हैं। पार्टी का आपने देखा कि और कोई भी पार्टी नहीं है जिसका बूथ लेवल तक एक कंटेक्ट बना हुआ है। रेगुलर यहाँ पर आप एक्टिविटीज़ अगर देखते हैं, जो कोरोना काल था, अगर फ्री राशन बांटा, फ्री मास्क दिए, फ्री वैक्सीनेशन, टेस्टिंग, और उससे बढ़कर भी जहाँ पर भी कोई ज़रूरत थी, तो आज तक तो ये पॉलिटिकल पार्टीज़ आपने देखा होगा, आप प्रेस से हो, कि कोई कहीं पे थे क्या?
हम्म, बिल्कुल।
जब ये सारा नॉर्मल हुआ तो आज जो है आपको दिख रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस भी अपनी बात कर रही है कांग्रेस पर, उस समय में कहाँ थे लोग? ये चीज़ समझते हैं। आज वो वाला दौर नहीं रहा है कि अब आप जाके हमारा पूरा आ, कोशिश है, पूरा उसके लिए हम फाइट कर रहे हैं, लड़ाई लड़ रहे हैं, तो हमें लगता है कि लोग भी इससे कन्विंस हैं।
मतलब नौ की नौ सीटें आपकी होंगी।
और आने वाले समय में जिस तरीके से हमने एस सीज एस टीज़ के लिए भी अलग से रिजर्वेशन रखी है, तो वो भी और महिलाओं के लिए भी मुझे लगता है कि जितनी एक्टिव बीजेपी में है उस तरीके से कहीं पर नहीं है। और 50 परसेंट
धन्तर जी, पहाड़ी का जो मसला है, पहाड़ी से प्रेम बहुत है बीजेपी को और गुजर बकरवाल से भी है।
पहाड़ पे तो आप भी रहते हैं और मुझे लगता है कि राजौरी पुंछ से ज़्यादा ख़तरनाक पहाड़ आपके हैं। सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट इन पहाड़ों पे होते हैं। अगर दुखद बात ये भी बताऊं कि सबसे ज़्यादा बिजली का बहरान इन पहाड़ों के ऊपर है और सबसे ज़्यादा लोग जो हैं सबसे टरीन एरिया में हमारे इलाके में रहते हैं। आप किश्तवाड़ वाली साइड जाएं तो हाई अल्टीट्यूड पार्क वहाँ पे है। जिन मुश्किलों में, जिन मुश्किलात में हम मतलब यहाँ चिनाब के लोग जी रहे हैं, आपको लगता है कि भाई हमें इनको भी कुछ ऐसी ऐसी चीज़ दे देनी चाहिए कि जिससे इनकी एम्पावरमेंट हो?
हमने पार्टी लेवल पर अपनी जो कंसर्न था वो कंसर्न क्वार्टर्स तक ये पहुंचाया है और हमने आपके जैसे आप कह रहे हो वैसे हमने भी कहा है उनको कि हम तो बड़े टफ टेरन में रहते हैं, बहुत पहाड़ हैं, बहुत टफ लाइफ है हमारी, तो हमें भी इसमें इंक्लूड करना चाहिए। पर अ, उन्होंने कहा है कि हम देखते हैं इसमें कौन सा क्राइटेरिया बनता है। अ, उनका तो पहले यही था कि वो जो एरिया है पीर पंचाल का उसको किस लेवल पर उन्होंने जो है रिकमेंड किया है, तो आने वाले समय में और हम इस बात को जो है ज़ोर शोर से रखेंगे और कोशिश करेंगे कि हमारा ये डिस्ट्रिक्ट भी जो है पहाड़ी इसमें आ जाए।
आ जाएगा। धन्वंतर जी थे हमारे साथ, इन्होंने कैटेगोरिकली ये बात कही कि बीजेपी आगे जो है जब चुनाव होंगे, असेंबली के चुनाव होंगे, तो बिल्कुल ज़ोर शोर से काम वैसे कर भी रही है और नौ की नौ सीटों के ऊपर जो है लड़ेंगे और लड़ेंगे और लड़के जीत भी लेंगे। लेकिन सवाल पहाड़ी का है, पहाड़ी क्या जम्मू कश्मीर में डोडा, किश्तवाड़ और रामबन डिस्ट्रिक्ट को मिलेगा? ये इस सवाल का जवाब जो है अभी तक न कोई दे पा रहा है और न शायद कोई दे सकता है। जुड़ते रहें thestraightline के साथ, देखते रहें thestraightline। हम ऐसे ही लोगों से आपको रूबरू करवाते रहेंगे।